Hello friends, welcome back to my channel Tabrez Malik. उम्मीद करता हूँ सब अच्छे से होंगे। दोस्तों, malta के बारे में कुछ अफवाहें फैल रही है। एक्चुअली शेंजन पे भी न्यूज़ है कि malta को शेंजन से आउट कर दिया जाएगा अगर उन्होंने EES system, जो एंट्री एग्जिट सिस्टम इंप्लीमेंट नहीं किया बाय अक्टूबर। तो न्यूज़ के अफवाहों पे मत जाओ, ये पोर्चुगाल में भी हो रहा था। तो अभी माल्टीज गवर्नमेंट इस पर काफ़ी अच्छा काम कर रही है और उम्मीद है कि ये अक्टूबर तक कर लेगी। अगर नहीं कर पाएगी तो मैनुअल EES पे चलेगा थोड़ा दिन तक, जब तक वो सारे इंप्लीमेंट को कवर नहीं कर पाते हैं। अब ये सिस्टम ये है कि भाई आप जब भी एंट्री एग्जिट कंट्री से किसी भी एंट्री से करोगे तो पूरा शेंजन देख पाएगा कि कहाँ से आए हो, कहाँ जा रहे हो। तो एंट्री एग्जिट सिस्टम में इतनी घबराने की जरूरत नहीं, एक छोटे सिस्टम से कोई शेंजन से आउट नहीं होगा। तो उम्मीद यही है कि कोई घबराने वाली बात नहीं। अब बात करते बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजिंग है कि मलिक भाई मेरा ये हुआ कि मेरा रिफ्यूजल हुआ, मैं जब सबमिट करने गया तो मुझे VFS ने एक्सेप्ट नहीं किया, बोलते हैं कि आपको एम्बेसी से अप्रूवल लेके आना पड़ेगा क्योंकि आपका एक रिफ्यूजल है। अब थोड़ी चीज़ों को समझाता हूँ, ये चीज़ें काफ़ी पुरानी है और लोगों को बहुत कंफ्यूजिंग है। दो टाइप का अपॉइंटमेंट होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा, आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। बहुत सारे लोग 100 यूरो बचाने के चक्कर में बहुत गलती कर बैठते हैं। दो टाइप का रिफ्यूजल है, एक है स्टैंडर्ड और एक है एक्सटेंडेड। स्टैंडर्ड मतलब STANDARD standard, और एक है extended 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 services. Standard services जो होता है दोस्तों 150 यूरो का अपॉइंटमेंट का कॉस्ट है, और एक्सटेंडेड जो सर्विसेज अपॉइंटमेंट का उसका 250 यूरो का कॉस्ट है। स्टैंडर्ड सर्विसेज से जब भी आप एप्लीकेशन सबमिट करते हो, फॉर एग्जांपल दिल्ली में कर रहे हो या फिर Dubai में कर रहे हो या कतर में कर रहे हो या कुवैत में कर रहे हो, कहीं पे भी कर रहे हो, तो आपका जो फाइल है लोकल एम्बेसी में जाएगा। मतलब जो एम्बेसी है पास के, जैसे कि अबू धाबी या न्यू दिल्ली पंचशील पार्क में, वहां पे जाएगा और वहां पे आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करके वीजा दिया जाएगा 150 यूरो वाला। 250 यूरो वाला एक्सटेंडेड सर्विसेज लेते हो तो आपके डॉक्यूमेंट VFS accept तो करेगा, आपके डॉक्यूमेंट को स्कैन करके बाकायदा सील लगा के, आपके पासपोर्ट को सील लगा के, इंटरनेशनल को इनका कानून होता है, वो पासपोर्ट कुरियर हो जाएगा सेंट्रल वीजा यूनिट पे। मतलब आपका पासपोर्ट कुरियर होके डायरेक्ट malta जाएगा और वहां की जो सेंट्रल वीजा यूनिट है, करंट आइडेंटिटा की जो बॉडी है, पहले जो आइडेंटिटी malta था उसकी जो बॉडी है सेंट्रल वीजा यूनिट, वहां आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करके, चेक करके, कंपनी का हिस्ट्री चेक करके आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करके वीजा दिया जाएगा। अब अगर फॉर एग्जांपल आपका वीजा रिफ्यूज होता है, सपोज करो कहीं से भी स्टैंडर्ड सर्विसेज में, तो दोबारा आप एप्लीकेशन नहीं कर सकते हो, खासकर UAE के अंदर या गल्फ के अंदर, क्योंकि जब भी आप वीजा यहाँ पे अप्लाई करते हो अबू धाबी में तो आपके पासपोर्ट पे एक स्टैंप लग जाता है, एक ठप्पा लग जाता है कि भाई आपका वीजा रिफ्यूज हुआ है। उस चक्कर में आपको बोला जाता है कि आप जाके एम्बेसी का अप्रूवल लेके आओ, जो कभी भी जिंदगी में आपको नहीं मिलेगा। इसके लिए मिनिमम आपको 1 ईयर रुकना पड़ता है। लेकिन एक बात बता दूं, उस 1 ईयर के बाद भी ये लोग नाटक करते हैं VFS वाले, इवन एम्बेसी वाले आपको नहीं देंगे, दूसरा परमिट निकालोगे तो भी आपको नहीं देंगे, क्योंकि ऑलरेडी आपका एक रिफ्यूजल होता है।
इसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन बोलता हूं, अगर आपको बार बार आपको लगता है वीजा रिफ्यूज हो सकता है और अप्लाई करना है, तो आप सिर्फ एक्सटेंडेड सर्विसेज में जाओ। इससे होगा क्या कि बहुत सारे कानून आपके ऊपर लागू नहीं होंगे। एक एग्जाम्पल के तौर पे 8 महीने का जो कानून है वो अभी भी बोला जाता है कि भाई स्टैंडर्ड सर्विसेज पे एप्लीकेबल है कि 8 महीने जब तक करंट वीजा को आपको नहीं होता है, स्टैंडर्ड सर्विसेज जो 150 यूरो वाला है उस पर आपको सबमिटेड करने नहीं मिलता। दूसरा, बार बार सबमिशन एक्सटेंडेड सर्विसेज पे स्टैंडर्ड सर्विसेज में नहीं कर सकते हो, लेकिन अगर यही आप एक्सटेंडेड सर्विसेज पे सबमिट करते हो और आपका वीजा रिफ्यूज होकर आता है तो उस पर कोई स्टैंप नहीं होता है, उस पर आप बार बार सबमिशन VFS में कर सकते हो, 5 महीने का कानून भी नहीं आता और ये पासपोर्ट सीधा जाता है सेंट्रल वीजा में। दूसरा और चीज बड़ा इंपॉर्टेंट, मैं कुछ चीजें और बताने जा रहा हूँ कि स्टैंडर्ड सर्विसेज का जो रेशियो है बहुत ही कम है वीजा अप्रूवल का, लेकिन वही एक्सटेंडेड सर्विसेज का रेशियो बहुत हाई होता है अप्रूवल देने का, क्योंकि एम्बेसी अपने हिसाब से डॉक्यूमेंट चेक करती है, सेंट्रल वीजा अपने हिसाब से। अभी एक और बात यह भी है कि जो एम्बेसी वीजा इश्यू करती है वो भी सीबीयू का अप्रूवल पे करती है, बट सोचो कि एक डॉक्यूमेंट अगर डायरेक्ट मैनेजर के पास जाता है, ना कि डेटा क्लर्क के पास। एक एग्जांपल तौर पे समझते हैं कि भाई नीचे पोस्ट के पास बंदे के पास नहीं जा रहा, डायरेक्ट उसके पास जा रहा है जो मैनेजर है, तो पावरफुल डॉक्यूमेंट हो जाता है, ज्यादा इतना रेटिफिकेशन नहीं आता है, कंपनीज के डेटा उनके ऊपर अवेलेबल होते हैं। और ये एम्बेसी के मामले में कोटा सिस्टम भी चलता है कि भाई आपको इतना वीजा अप्रूव करके देना है, इतना वीजा आपको अप्रूव नहीं करना है। लेकिन सेंट्रल वीजा उनके पास बॉडी पावर ज्यादा होती है, उनके पास ज्यादा चीजें होती है, तो कभी भी 100 यूरो बचाने के चक्कर में मुंह मत देखो कि भाई 100 यूरो बच रहा है, आपका 100 यूरो बहुत नुकसान कर बैठता है। तो मुझे लगता है ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए थी कि वर्क परमिट जो अप्रूवल प्रिंसिपल लेटर मिल रहा है उसका सही यूज आप एक्सटेंडेड सर्विसेज में करो, और अगर आपका रिफ्यूजल हो जाता है, एक और चीज जाते जाते बताना चाहूंगा कि एक बार आपका वीजा रिफ्यूज हो गया किसी भी वर्क परमिट पे, तो आप रीसबमिशन नहीं कर सकते हो, आप उसकी रीसबमिशन नहीं कर सकते हो, आपको नया वर्क परमिट निकालना पड़ता है एक्सटेंडेड सर्विसेज में, क्योंकि स्टैंडर्ड सर्विसेज में तो ऑलरेडी डिनाइड कर चुके होते हैं। तो अगर आपका वीजा रिफ्यूज होता भी है तो आप नया परमिट निकाल के एक्सटेंडेड सर्विसेज लेके वापस से सबमिशन कर सकते हो। तो दोस्तों malta के बारे में वीडियो इन्फॉर्मेटिव कैसा लगा, क्या आपको कोई सही जानकारी मिली? दोस्तों बिजनेस इन Dubai का जो लाइसेंस का सिस्टम है वो मेरी टीम को कॉन्टेक्ट कर इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। आपके सपने आप भी पूरे कर, एजेंट के चक्करों में इतनी फंसने की जरूरत नहीं है कि भाई मैं Dubai का वीजा लूँ 3-3 लाख 4-4 लाख रुपए का और यहाँ पे आके काम ढूंढूं। India में बैठे बैठे मैं आपको वीजा भेजूंगा, डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट रेसिडेंस वीजा। आप यहाँ पे आके अपना काम ढूंढ सकते हो, अपना बिजनेस कर सकते हो, अपनी लाइफ को सेटल कर सकते हो। हमारी टीम से कॉन्टेक्ट करने का Dubai का सबसे अच्छा तरीका है कि आप +971564935584 पे कॉन्टेक्ट करके ज्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। लाइफ टाइम वीजा का सिस्टम का मतलब थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ कि आपको वीजा मिलता है 2 साल का, लेकिन जब भी आपको रिन्यू करोगे आपको कोई चार्ज वीजा का रिन्यूअल का नहीं देना है। आपको हर साल आपको लाइसेंस रिन्यू करते रहना है और आपका वीजा हमेशा ही चलते रहेगा। इसमें सिर्फ एक एक्टिविटीज इंक्लूड होती है दोस्ती, इसमें दूसरा एक्टिविटी के लिए दूसरा पैकेज है। हमारी टीम को सर कॉन्टेक्ट कर सकते हो।
और स्किल्ड बंदे अगर कोई भी आप हो, किसी भी लाइन के स्किल्ड बंदे हो, स्किल्ड बंदे एकदम परफेक्ट 5 ईयर प्लस एक्सपीरियंस है आपके पास, ITI diploma degree है, तो हमारी टीम को वीडियो शेयर करके सीवी ड्रॉप कर सकते हो और हम आपको कांटेक्ट करेंगे नेक्स्ट जब भी अवेलेबल होगा। तो कैसा लगा आज का वीडियो बताइएगा जरूर। जाते जाते चैनल क्लास सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को शेयर जरूर करना। दोस्तों मेरा Tabrez Malik ब्लॉग्स का एक वीडियो चैनल है जो अच्छा खासा वीडियो में डाल रहा हूँ, उसको जाके शेयर लाइक जरूर कीजिएगा, अपने ग्रुप में डालिए, थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए। Thank you very much आप सबका।